दोस्तों, आज मैं आप लोगों को Instant Pot में दही बना के दिखाऊंगी। बहुत ही हेल्दी, टेस्टी और क्रीमी दही कैसे बनता है, बहुत सारे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ आज मैं बताऊंगी, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। देखिए इस तरह का क्रीमी दही कैसे बनेगा वो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो इसके लिए हम ले लिए हैं Instant Pot के अंदर जो बर्तन रहता है उसको हम गैस पे अभी रखे हैं दूध गर्म करने के लिए। आप Instant Pot के अंदर भी दूध गर्म कर सकते हैं, लेकिन आज हम बहुत हेल्दी तरीक़ा से दूध गर्म करेंगे। हमारे पास फूड मीटर है, उससे हम दूध गर्म करेंगे। हम तीन लीटर दूध ले लिए। दूध हमारा होल मिल्क दूध है और आप कोई भी दूध ले सकते हैं। और फूड मीटर से हम 80 डिग्री सेल्सियस में सेट कर देंगे और इस 80 डिग्री में जब दूध गर्म होगा तो हमारा दही बहुत ही हेल्दी बनेगा, एकदम परफेक्ट दही बनेगा। तो हम अभी गैस का फ्लेम ऑन कर दिए हैं और जब ये 80 डिग्री सेल्सियस में आ जाएगा तो बीप होने लगेगा फूड मीटर। तो हमें समझना चाहिए कि हमारा दूध गर्म हो गया है और दूध बाहर उफन के भी नहीं गिरता है। तो चलिए अभी हम दूध गैस का फ्लेम ऑफ कर दिए हैं और दूध को अभी ठंडा कर लेते हैं। तो इसके लिए एक बड़ा बर्तन ले लिए हम, जिसमें हम टैप का पानी भर लेते हैं। थोड़ा ही पानी भरना है और उसमें एक आइस पैक रख देंगे ताकि हमारा दूध जल्दी से जल्दी ठंडा हो जाए। तो बर्तन हम इस पानी के अंदर रख दिए हैं और इसको थोड़ी देर के लिए ढक के छोड़ देंगे ताकि हमारा दूध जल्दी से ठंडा हो जाए। देखिए हमारा दूध ठंडा हो गया है, एक उंगली से छूने लायक दूध हो गया है। तो अभी दही बनाने के लिए और दही डालने के लिए ये परफेक्ट दूध है। और हमारे पास देखिए इस तरह का दही, फ्लेवर वाला दही था, हम उसको डाल दिए हैं। बिना फ्लेवर वाला दही से बहुत अच्छा दही बनता है। तो हम आपके पास जो भी दही है आप वो डाल सकते हैं। हम इस तरह से दही डाल के दूध में मिला लेंगे। और आज मैं एक बहुत अच्छा टिप्स बता रही हूँ, जो बाज़ार में आपको probiotics दही मिलता है। तो आज मेरे पास प्रोबायोटिक है, इस तरह का दो कैप्सूल हम तोड़ के इसके अंदर डाल देंगे तो ये दही बहुत ही हेल्दी दही बनेगा। हमारा probiotics yogurt बन के तैयार हो जाएगा। तो इसको डाल के हम इसमें मिक्स कर लेंगे।
और उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कैसे हमारा दही बनेगा। हम इसको मिक्स कर लिए हैं और अभी हम Instant Pot को लगा दिए इसका ढक्कन अच्छी तरह से और इसमें अभी हम टाइम सेट करेंगे। तो फोर आवर्स में हमारा दही बहुत ही टेस्टी बनता है, अच्छा बन जाए के तैयार हो जाएगा। तो फोर आवर्स के लिए हम टाइम सेट कर दिए हैं और स्टार्ट कर देंगे। तो देखिए जैसे ही स्टार्ट होगा इसमें बीप करने का आवाज़ आने लगेगा और फोर आवर्स पूरा होने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी हमारा दही कितना अच्छा बना है। तो चलिए फोर आवर्स पूरा हो गया है, अभी हम खोल के देखते हैं। हमारा परफेक्ट दही बन के रेडी हो गया है। और क्रीमी टेक्सचर वाला अगर दही चाहिए आपको इस तरह का, तो आप इसके लिए दही को छान लीजिए। एक कोई भी कॉटन का पतला कपड़ा ले लीजिए, एक बर्तन के ऊपर रख दीजिए और उसके ऊपर सारा दही डाल दीजिए और उसको ढक के छोड़ दीजिए एक घंटा के लिए। तो जितना सारा दही के अंदर पानी है सब छन के कपड़े से नीचे चला जाएगा बर्तन में और ऊपर दही बच जाएगा। तो देखिए इस तरह से हम दही को छान लिए हैं और ये दही बहुत ही टेस्टी क्रीमी टेक्सचर वाला दही बन गया है। तो दोस्तों इस तरह से आप बहुत ही टेस्टी दही बना सकते हैं। आज का वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.